So hey guys and welcome back to my one more interesting video. और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं तेरह हज़ार से लेके चौदह हज़ार के अंदर में आने वाले top four best five G phones के बारे में, जिससे आप चौदह हज़ार के अंदर में बाइक कर पाओगे इन 2024। और ये चारों के चारों फ़ोन काफ़ी अच्छे और लेटेस्ट स्मार्टफोन हैं और इनमें से कुछ स्मार्टफोन तो रिसेंटली ही कुछ मंथ के अंदर में लॉन्च किए गए हैं, जहाँ पे आपको गेमिंग के लिए दी मोस्ट पावरफुल प्रोसेसर मिलने वाला है और एक अच्छा कैमरा सेटअप और मल्टीमीडिया लवर्स को सुपर एमोलेड डिस्प्ले भी मिलने वाला है। और उसके अलावा आठ जीबी तक की रैम और छह हज़ार मिली एम्पेयर की बिग बैटरी भी मिलने वाली है। तो हाँ, चलिए बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और चौथे नंबर पे आता है Realme twelve X five G। तो हाँ देखो, ये फ़ोन अप्रैल के मंथ में लॉन्च किया गया है और इसके चार एक सौ अट्ठाईस का प्राइस बारह हज़ार पड़ता है फ्लिपकार्ट के ऊपर। और यदि आपको ग्यारह बारह हज़ार के अंदर में रियलमी का कोई लेटेस्ट स्मार्टफोन बाय करना है तो ये फ़ोन आपके लिए बिल्कुल बेस्ट रहने वाला है। और बात करें इसके स्पेसिफिकेशन की, तो इसमें आपको six point seven two inches की F H D plus I P S L C D display दी गई है, जिसपे काम करती है वन ट्वेंटी हर्ट्स की फास्ट रिफ्रेश रेट और उसके अलावा टू फोर्टी हर्ट्स का टी एस आर और नौ सौ पचास नीट्स की पीक ब्राइटनेस भी दी गई है। और बाकी इसमें आपको पांडा ग्लास की प्रोटेक्शन और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है। और आप देख सकते हो इसका डिस्प्ले रियली में काफ़ी इंप्रेसिव है और मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस को और इन्हेंस करने के लिए इसमें आपको डुअल स्पीकर भी दिया गया है। और बात करें इसके बैटरी कैपेसिटी की, तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है, जहाँ पे आपको आराम से एक दिन का बैटरी बैकअप तो मिल ही जाएगा। और ये फ़ोन 45 वाट के टाइप सी चार्जर को सपोर्ट करता है, जो इस डिवाइस को ऑलमोस्ट एक घंटा के अंदर में फुल चार्ज भी कर देगा। और इसके परफॉर्मेंस वाले पार्ट पे आए तो इसमें आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 का फाइव जी चिपसेट दिया गया है, जो फाइव जी के नौ बैंड्स को सपोर्ट करता है। और ये चिपसेट सिक्स एन एम पे बेस है और चार लाख के आसपास इसका एंथुतु स्कोर कर जाता है। और इसमें आपको L P D D R four X की रैम और U F S two point two की स्टोरेज भी दी गई है। और आप इसके ऊपर पबजी को 40 एफ पी एस पे मीडियम टू हाई सेटिंग के ऊपर बड़े आराम से रन कर पाओगे। और इसके कैमरा पे आए तो इसके बैक में आपको डबल कैमरे का सेटअप दिया गया है, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा विद अपर्चर 1.8 और सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है, जो टोटली अनयूजेबल है। और आगे की तरफ आपको पंच होल में 8 मेगापिक्सल की सेल्फी सेंसर भी दी गई है। तो देखो, इसका डेप्थ कैमरा तो किसी काम का नहीं है, बट आप इसके मेन कैमरा और इसके सेल्फी से दिन के समय ठीक ठाक पिक्चर्स और वीडियोस ले पाओगे। और आप इसके फ्रंट और बैक कैमरा से मैक्सिमम टेन एटी पी पे थर्टी एफ पी एस पे वीडियो शूट कर पाओगे। और फाइनली बात करें इसके प्राइस की, तो इसके चार एक सौ अट्ठाईस का प्राइस बारह हज़ार पड़ता है। और यदि आप इस रियलमी के डिवाइस में इंटरेस्टेड हो तो इस फ़ोन को फ्लिपकार्ट से बाय कर सकते हो। तो हाँ, चलिए अब इस वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और थर्ड नंबर पे आता है सैमसंग गैलेक्सी एफ फिफ्टीन फाइव जी। तो देखो, यदि आपका बजट बारह तेरह हज़ार के आसपास है और आपको अपने लिए सैमसंग का फ़ोन बाय करना है तो ये फ़ोन आपके लिए बिल्कुल बेस्ट रहने वाला है। और बात करें इसके स्पेसिफिकेशन की, तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की F H D plus super AMOLED display दी गई है, जिस पे काम करती है नाइन्टी हर्ट्स की फास्ट रिफ्रेश रेट और इसके अलावा 800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस और जी जी फाइव की प्रोटेक्शन भी दी गई है। और इसके साइड में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है। और देखो बारह तेरह हज़ार के अंदर में ज़्यादातर five G phone I P S display के साथ आते हैं, बट इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, जिसकी क्वालिटी एक्चुअली में काफ़ी इंप्रेसिव है। और मल्टीमीडिया को लंबे देर तक एंजॉय करने के लिए इसमें आपको छः हज़ार मिली एम्पेयर की बिग बैटरी दी गई है, जहाँ पे आपको आराम से एक से दो दिन का बैटरी बैकअप तो मिल ही जाएगा। और ये फ़ोन 25 वाट के टैप से चार्जर को सपोर्ट तो करता है, बट बॉक्स में आपको एडाप्टर नहीं दिया गया है, वो आपको अलग से बाय करना पड़ेगा। और इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको MediaTek Dimensity six one double zero का फाइव जी चिपसेट दिया गया है, जो फाइव जी के तेरह बैंड्स को सपोर्ट करता है और चार लाख के आसपास इसका एंथुतु स्कोर कर जाता है। और ये चिपसेट सिक्स एन एम पे बेस है और ये डिवाइस लेटेस्ट एंड्रॉयड फोर्टीन पर रन करता है, जहाँ पे आपको चार साल का मेजर अपडेट भी मिलने वाला है। और इसके कैमरा पे आए तो इसके बैक में आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप दिया गया है, पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा विद अपर्चर 1.8 और उसके अलावा 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और दो का माइक्रो सेंसर भी दिया गया है। और सामने की और आपको यूनोच पे तेरह मेगापिक्सल की सेल्फी सेंसर भी दी गई है। तो देखो इसका कैमरा आपको जरा सा भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा, जिससे आप अच्छी डिटेलिंग और स्किन टोन के साथ कमाल के पिक्चर्स और वीडियोस ले पाओगे। और आप इसके फ्रंट और बैक कैमरा से मैक्सिमम टेन एटी पे थर्टी एफ पी एस पे वीडियो शूट कर पाओगे। और बात करें इसके प्राइस की तो इसके चार एक सौ अट्ठाईस का प्राइस तेरह हज़ार पड़ता है और तेरह हज़ार के अंदर में ये फ़ोन आपको बेस्ट स्पेसिफिकेशन ऑफर करता है। और आप चाहे तो इस डिवाइस को फ्लिपकार्ट नहीं तो अमेजॉन से बाय कर सकते हो। और इसके बाद फाइनली बात करते हैं और सेकेंड नंबर पे आता है वीवो का newly launch smartphone Vivo T three X five G. और बात करें इसके स्पेसिफिकेशन की तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट सेवन टू इंचेस की F H D plus I P S L C D display दी गई है, जिस पे काम करती है वन ट्वेंटी हर्ट्स की फास्ट रिफ्रेश रेट और उसके अलावा एक हज़ार नीट्स की पीक ब्राइटनेस और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है। और बाकी इसमें आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर भी दिया गया है। तो देखो इसमें आपको आईपीएस डिस्प्ले दी तो गई है, बट आप देख सकते हो इसके डिस्प्ले की क्वालिटी रियली में काफ़ी अच्छी है। और वीवो की टी सीरीज में फर्स्ट टाइम छः हज़ार मिली एम्पेयर की बिग बैटरी दी गई है, जहाँ पे आपको आराम से एक से दो दिन का बैटरी बैकअप तो मिल ही जाएगा। और ये फ़ोन 44 वाट के फास्ट चार्जर को सपोर्ट करता है। और इसके प्रोसेसर पर इसमें आपको स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन का फाइव जी चिपसेट दिया गया है, जो फाइव जी के आठ बैंड्स को सपोर्ट करता है और पाँच लाख साठ हज़ार के आसपास इसका एंथुतु स्कोर कर जाता है। और ये चिपसेट ओनली फोर एन एम पे बेस है और इसमें आपको L P D D R four X की रैम और U F S two point two की स्टोरेज भी दी गई है। और आप इसके ऊपर किसी भी गेम लाइक पबजी और सी ओ डी को मीडियम टू हाई सेटिंग के ऊपर बड़े आराम से रन कर पाओगे। और इसमें आपको I P sixty फोर की रेटिंग भी दी गई है। और ये डिवाइस लेटेस्ट एंड्रॉयड 14 पर रन करता है, जहाँ पे आपको दो साल का मेजर अपडेट भी मिलने वाला है। और इसके कैमरा पे आए तो इसके बैक में आपको डबल कैमरे का सेटअप दिया गया है, पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा विद अपर्चर 1.8 और सेकंड कैमरा दो मेगापिक्सल का यूजलेस डेप्थ सेंसर दिया गया है। और आगे की तरफ आपको पंच होल में आठ मेगापिक्सल की सेल्फी सेंसर भी दी गई है। और आप इसके बैक कैमरा से फोर के थर्टी एफ पी एस पे और फ्रंट कैमरा से टेन एटी पी पे थर्टी एफ पी एस पे वीडियो शूट कर पाओगे। और आप इसके कैमरा से डे लाइट में अच्छी डिटेलिंग के साथ अच्छे पिक्चर्स और वीडियोस ले पाओगे। और फाइनली बात करें इसके प्राइस की तो इसके चार एक सौ अट्ठाईस का प्राइस तेरह हज़ार पाँच सौ पड़ता है फ्लिपकार्ट के ऊपर। और यदि आपको तेरह चौदह हज़ार के अंदर में कोई वीवो का लेटेस्ट फ़ोन बाय करना है तो आप इस डिवाइस को फ्लिपकार्ट से बाय कर सकते हो। तो हाँ, चलिए अब इस वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और फर्स्ट नंबर पे आता है मोटो जी सिक्सटी फोर फाइव जी। और देखो ये मोटो जी फिफ्टी फोर का सक्सेसर है और ये फ़ोन अप्रैल के मंथ में लॉन्च किया गया है, जो मोटो 54 की तरह अपनी प्राइसिंग पे आपको बेस्ट स्पेसिफिकेशन ऑफर करता है। और इसमें आपको 6.5 इंचेस की F H D plus I P S L C D display दी गई है, जिस पे काम करती है 120 हर्ट्ज की फास्ट रिफ्रेश रेट और उसके अलावा 240 हर्ट्ज का टी एस आर और 560 नीट्स की पीक ब्राइटनेस भी दी गई है। और बाकी इसमें आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है। और आपके मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस को और इन्हेंस करने के लिए इसमें आपको डबल स्पीकर भी दिया गया है। और बात करें इसके बैटरी कैपेसिटी की तो इसमें आपको 6000 मिली एम्पेयर की बिग बैटरी दी गई है, जहां पे आपको आराम से एक से दो दिन का बैटरी बैकअप तो मिल ही जाएगा। और ये फ़ोन 33 वाट के फास्ट चार्जर को सपोर्ट करता है। और इसके परफॉर्मेंस वाले पार्ट पे आए तो इसमें आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 7025 का 5G चिपसेट दिया गया है, जो 5G के चौदह बैंड्स को सपोर्ट करता है और पाँच लाख के आसपास इसका एंथुतु स्कोर कर जाता है। और ये चिपसेट सिक्स एन एम पे बेस है और ये प्रोसेसर के साथ आने वाला ये इंडिया का पहला स्मार्टफोन है, जिस पे पबजी को 40 टू 50 एफ पी एस पे मीडियम सेटिंग के ऊपर बड़े आराम से रन कर पाओगे। और ये डिवाइस लेटेस्ट एंड्रॉयड 14 पर रन करता है, जहां पे आपको एक साल का मेजर अपडेट भी मिलने वाला है। और इसके कैमरा पे आए तो इसके बैक में आपको डबल कैमरे का सेटअप दिया गया है, पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा विद अपर्चर 1.8 और इसका मेन कैमरा ओ को भी सपोर्ट करता है। और उसके अलावा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा भी दिया गया है। और आगे की तरफ आपको पंच होल में 16 मेगापिक्सल की सेल्फी सेंसर भी दी गई है। और आप इसके मेन कैमरा से मैक्सिमम टेन एटी पी पे सिक्सटी एफ पी एस पे और फ्रंट कैमरा से टेन एटी पी पे थर्टी एफ पी एस पे वीडियो शूट कर पाओगे। और इसका कैमरा एवरेज काम करता है। और बात करें इसके प्राइस की तो इसके आठ एक सौ अट्ठाईस का प्राइस वैसे तो पंद्रह हज़ार पड़ता है, बट बैंक ऑफर अप्लाई करने के बाद आप इस डिवाइस को चौदह हज़ार के अंदर में बाई कर पाओगे। और चौदह से पंद्रह हज़ार के अंदर में ये फ़ोन आपको बेस्ट स्पेसिफिकेशन ऑफर करता है। और यदि आप इस डिवाइस पे इंटरेस्टेड हो तो इस डिवाइस को फ्लिपकार्ट से बाय कर सकते हो।